नमस्कार दोस्तों, MLM discussion with Anil Kumar इस चैनल पर आपका फिर से एक बार स्वागत है। आज हम Paytm ऑनलाइन चेकबुक कैसे आवेदन करें, कैसे अप्लाई करें, इसके बारे में जानकारी देंगे इस वीडियो में। और इस चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। इस चैनल पर आपको हमेशा कुछ ना कुछ ज्ञान देने वाली, कुछ ना कुछ सिखाने वाली वीडियो मिलती रहती है, तो चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। शुरू करते हैं। Paytm के बारे में आपने सुना तो होगा और हो सकता है आप Paytm का इस्तेमाल भी कर रहे हों, और काफ़ी लोग हैं जिन्हें ये नहीं मालूम है कि Paytm अपने आप में एक बैंक है। इस बैंक से आप, Paytm बैंक से आप अपना डेबिट कार्ड ले सकते हैं। इस Paytm बैंक से आप चेकबुक भी ले सकते हैं। बैंक की सारी सुविधाएं यहाँ उपलब्ध हैं, लेकिन एटीएम कैसे अप्लाई किया जाएगा और डेबिट कार्ड जो अप्लाई करना होता है, इसके अलावा चेकबुक कैसे अप्लाई किया जाएगा, इसकी जानकारी लोगों को नहीं है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको चेकबुक कैसे आपने अपने फ़ोन से ही अपने Paytm वैलेट पे, पे ही कैसे अप्लाई करना है उसकी जानकारी दे रहा हूं। आप जैसे ही इस ऐप पर अप्लाई करेंगे आपको घर चेकबुक पहुंच जाएगी। इसके कुछ चार्जेज होते हैं, मैं आपको वो सभी जानकारी दे रहा हूं। सबसे पहले आप अपने फ़ोन में Paytm के ऐप को डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से, और अगर आपके फ़ोन में Paytm का ऐप है तो उसे इस तरह खोलिए। जब इस ऐप को खोलेंगे तो वो कुछ इस प्रकार दिखाई देगा। आप खोल के देखिए तो आपको यूँ दिखाई देगा। यहाँ आपने देखना है कि आपको Paytm, Paytm बैंक का ऑप्शन कहाँ दिख रहा है, उसे तलाशिए। तो यहाँ आपको Paytm बैंक का ऑप्शन दिखाई दे रहा है दूसरे नंबर पर, तो यहाँ आपने क्लिक करना है। यहीं आपसे फोर डिजिट का पासवर्ड पूछा जाएगा। आपने यहाँ अपना पासवर्ड डालना है। पासवर्ड डालते वक्त ध्यान रखें कि सही पासवर्ड डालना है। जैसे आप पासवर्ड डाल देंगे तो आपको सर्विसेज का एक ऑप्शन मिलेगा।
खुलने में थोड़ा समय लगा रहा है। उसके बाद आपको सर्विसेज का यहाँ ऑप्शन दिखाई दे रहा है। यहाँ थोड़ा ये शो नहीं कर रहा है कुछ सिक्योरिटी रीजन की वजह से। तो सर्विसेज मैं जो बोल रहा हूँ उसको ध्यान दीजिए। सर्विसेज पे आपने क्लिक करना है। जैसे आप सर्विसेज पे क्लिक करेंगे तो आपको चेकबुक का जो है ऑप्शन खुल के आपके सामने आ जाएगा इस तरह। तो यहाँ रेट बताया जा रहा है, दस पेज की चेकबुक का रेट है और उसके बाद में उससे अधिक पेज की चेकबुक का रेट है। यहाँ आपको कुछ चार्जेज लग रहे हैं, वो चार्जेज आपको देने पड़ेंगे। तो आपके अकाउंट में चार्जेज होने चाहिए तो यहाँ अप्लाई होगा। इसके बाद में आप यहाँ आपको अपने साइन पहले ही करके रखने पड़ेंगे, किसी कागज़ पे लेके उसकी फ़ोटो खींच लीजिए और अपना कोई भी एक कार्ड जिसके अंदर आपके साइन सिग्नेचर हो, वो दोनों चीज़ आपको यहाँ जमा करनी पड़ेगी। जैसे देखिए मैंने अपने साइन इसमें दे दिए हैं, तो मैंने इसको अब पहले ही फ़ोटो खींच के रखा था तो इसको यहाँ से अपलोड कर लिया है। और इसके बाद में मैंने अपना पैन कार्ड लगाना ज़रूरी समझा क्योंकि उसमें साइन होते हैं। आप कोई और डॉक्यूमेंट भी लगा सकते हैं। तो यहाँ मैंने पैन कार्ड अपना अप्लाई कर दिया, इसमें पैन कार्ड भी ले लिया मैंने। तो ये पैन कार्ड मेरा यहाँ सिग्नेचर और पैन कार्ड यहाँ अपलोड कर रहा हूँ, दोनों ऑप्शन है यहाँ अपलोड करने के लिए। जिनके पास पैन कार्ड नहीं है वो कोई और ऑप्शन भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उस कार्ड में या उस डॉक्यूमेंट में आपके साइन ज़रूर होने चाहिए। तो यहाँ कई ऑप्शन आपको दिखाए जाएंगे कि आप क्या-क्या दे सकते हैं। आपके पास उनमें से कोई भी ऑप्शन मतलब डॉक्यूमेंट हो, ये दिखाए गए हैं कि कोई कौन-कौन से डॉक्यूमेंट। तो मेरे पास पैन कार्ड था, मैंने पैन कार्ड में मेरे साइन भी थे, तो पैन कार्ड में साइन होते हैं, तो मैंने पैन कार्ड को इसमें चुन लिया है और क्लिक कर दिया। तो पैन कार्ड अब इस मेरे को इसमें पैन कार्ड अपना डाउनलोड करना पड़ेगा। तो मैंने गैलरी में पहले ही पैन कार्ड और साइन की फ़ोटो ले रखी थी, यहाँ से मैंने इसको आ, मतलब यहाँ से चुन लिया। ये अब इसको सेट करना है, तो इसको आप आ, सेट भी कर कर सकते हैं। इसको सेट करेंगे अपने साइज़ को, साइज़ को सेट करके अपना आ, इसके अंदर अपने सबमिट करना है। तो यहाँ ये सबमिट करने के बाद आपका अप्लाई हो जाएगा और उसके कुछ दिन के बाद आपको ये मिल जाएगा। इसमें नीचे आपको एड्रेस भी डालना होगा, एड्रेस जहाँ पे आपको मंगवाना है। तो एड्रेस तो मेरा ऑलरेडी था इसके अंदर, अगर आपका ना हो तो अपना एड्रेस भी अपना सबमिट कर देना। तो ये बहुत ही आसान तरीका है अपनी चेकबुक घर पे मंगाने के लिए। तो यहाँ पे मुझे एक बार पासवर्ड अपना फिर डालना पड़ रहा है क्योंकि पासवर्ड दोबारा मांग रहे हैं ताकि कोई दूसरा व्यक्ति आपके अप्लाई ना करे। तो ये मेरे दो कॉलम इसमें पूरे हो चुके हैं। नीचे अब आ, ये मैंने जो सबमिट करें डॉक्यूमेंट, ये क्या कहते हैं सिग्नेचर वेरीफाई होने के बाद ये मुझे भेज दिया जाएगा चेकबुक। तो इसी तरह मैं आपको सभी और जानकारी दूंगा और साथ-साथ मुझे इसका मैसेज भी एसएमएस जो होता है फ़ोन में मैसेज मुझे मिल चुका है, मैसेज मेरे को प्राप्त हो गया कि मेरा अप्लाई हो गया है। और इसके चार्ज मैंने 10 पेज की चेकबुक मंगवाई है तो सौ रुपये मेरा इसके अंदर चार्ज लगा है। तो ये चार्ज तो लगते हैं हर बैंकिंग के अंदर चार्ज रखा होता है, हर बैंक का अपना अपना रूल है, अपना अपना अलग अलग चार्ज होता है। तो मैंने अप्लाई कर दिया है, मेरे अप्लाई हो गया है। तो आप भी अपनी चेकबुक अब अगर अप्लाई कर सकते हैं तो ये आपको मैंने ये आसान तरीका और बिल्कुल सिंपल तरीके से अप्लाई करना मैंने समझा दिया है। तो आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। चेकबुक अप्लाई करना कोई बड़ी बात नहीं है। आ, लोगों को, बहुत से लोग हैं जो जिन्हें अभी ये मालूम भी नहीं है कि Paytm एक अपने आप में एक बैंक है। ये एक बैंक है और ये अपने पूरी तरह बैंक की तरह काम करता है। इसमें डेबिट कार्ड, एटीएम कार्ड जो है वो आपको मिलता है, इसमें चेकबुक मिलती है, इसमें आपकी पूरी बैंक स्टेटमेंट जो होती है वो भी आप ले सकते हैं। तो इस ये एक बहुत अच्छा बैंक माना जाता है और इसमें जितनी फैसिलिटी और इस ऐप में जितनी फैसिलिटी दी गई है, इस बैंक में जितनी फैसिलिटी दी गई है, बहुत अच्छी सर्विस है। और देखो मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ कि मेरे को मैसेज भी मिल चुका है। तो ये मैसेज मिल जाते हैं और आपको पूरी जानकारी मिल जाती है और आपको जल्द ही एक मैसेज मिलेगा कि आपको चेकबुक भेज दी गई है और चेकबुक भी जल्दी घर पहुंच जाएगी। इसमें डेट भी आपको दी जाएगी कि कौन सी डेट तक आपको चेकबुक मिलेगी। तो बहुत ही आसान है। तो मैं आशा करता हूं कि आप अब अपना चेकबुक अगर आपने Paytm अपने अकाउंट से अगर चेकबुक लेनी है तो आप इस, इस वीडियो को देखने के बाद चेकबुक ले सकेंगे। और ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना और साथ ही इस वीडियो को आपने लाइक शेयर करना, अपने दोस्तों को भी बताना है कि इसके अंदर कैसे आप चेकबुक अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए क्योंकि इसी चैनल पर आपको सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी जो आपको बेहद ज़रूरी होंगी, आपको हमेशा काम आएगी। तो जल्द मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में किसी जानकारी के साथ या किसी और अच्छे सुझाव के साथ। तो नमस्कार, जय हिंद।